Welcome to Mum Ki Yum recipe channel. कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ फ्रेंच फ्राइज़। फ्रेंच फ्राइज़ बनाने के लिए ये दो आलू ले लेंगे। इसका छिलका छील लेना है। इस आलू को लोग पहाड़िया आलू कहते हैं। इसमें स्टार्च बहुत ज़्यादा होता है। इसकी फ्रेंच फ्राइज़ बहुत अच्छी बनती है। आलू की बहुत सारी वैरायटी होती है तो ये वाला आलू पहाड़िया आलू लेंगे और इसको अच्छे से छील लेना है। छीलने के बाद ये सारे जितने भी किनारे हैं इनको काट लेना है। इसलिए काटना है क्योंकि ये फ्रेंच फ्राइज़ बनाएंगे ना तो ये शेप अच्छा आता है। इस तरीके से काट लें चारों तरफ से। फिर ऐसा कट जाने के बाद फिर लंबा लंबा इस तरीके से काटेंगे। इस तरीके से हल्के हल्के हाथ से स्लाइस निकालना है। हाथ बचा के, हाथ चाकू लगे ना हाथ में। इस तरीके से देखिए काट लेना है अच्छे से। ये ऐसा कटने के बाद फिर क्या करेंगे, इस तरीके से काट लेंगे आलू को। फिर इस तरीके से काट लेना है। ये शेप ऐसा होना चाहिए आलू का, इस तरीके से आराम आराम से काट के सारे स्लाइसेस को अलग कर लेंगे। ये बड़े आलू रहते हैं उनके उनके शेप अच्छे आते हैं। इस तरीके से काट लेना। ये देखिए आलू कट गया है। काट के अब रख लेंगे। अब क्या करना है, ये सारे आलू कट गए हैं। अब इसको क्या करना है, पानी से बहुत अच्छे तरीके से धोना है कि इसका जितना भी स्टार्च है निकल जाए। इस तरीके से सारे आलू को डाल के और काफ़ी अच्छे से धोना है। ये देखिए इसमें स्टार्च कितना है, पूरा पानी में निकल गया है। फ्रीज़ का जो पानी होता है उससे धोना है, पहले अच्छे से धो लें। फिर क्या करेंगे, अब ये पानी ले लेंगे। पानी अब इसको फ्रीज़ में कम से कम दस मिनट के लिए रखेंगे। ये देखिए फ्रीज़ से निकल जाने के बाद इसका पानी गिरा लेंगे। अब इसमें कॉर्नफ्लावर डालेंगे थोड़ा सा, दो चम्मच, तकरीबन दो चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे। आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप मैदा यूज़ कर सकते हैं या अरारोट पाउडर यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें थोड़ा नमक डालेंगे, ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। अगर ज़्यादा नमक डालेंगे तो आलू में से पानी निकलने लगेगा। ये धनिया डालेंगे, बहुत एकदम बारीक धनिया कटी हुई, और ये चिली फ्लेक्स है। आप के पास धनिया नहीं है तो आप कसूरी मेथी भी यूज़ कर सकते हैं। ये इससे लुक अच्छा आता है फ्रेंच फ्राइज़ का, हरा लाल इस तरीके से आता है। और इन सारी चीज़ों को डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेना।
इसको मिक्स बहुत अच्छे से करना है कि सारे आलू में, आलू की जो स्लाइसेस है सब में अच्छे से कॉर्न स्टार्च चला जाए, नमक सारी चीज़ें मिक्स हो जाए। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेना। आलू में पानी नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो फिर चिपचिपा सा हो जाएगा। फिर रिफाइंड ऑयल में ये सारे आलू की स्लाइसेस को अलग अलग करके डालना है, एक एक करके डालना है कि वो चिपके ना, चिपक जाते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं। और फ्लेम मैं बता देती हूँ, गैस का एकदम लो होना चाहिए। पहले जब जो डालेंगे वो एकदम लो फ्लेम पे, तेल गरम होना चाहिए लेकिन गैस का फ्लेम लो होना चाहिए। ये लो फ्लेम पे इसलिए पकाएंगे क्योंकि ये आलू की स्लाइस मोटी मोटी है तो अंदर से कच्ची ना रह जाए, इस वजह से इसको पहले पकाने के लिए इसको फ्राई करेंगे। इस तरीके से सारे आलू के स्लाइस को डाल देंगे। फिर दो मिनट बाद ये देखिए, दो मिनट बाद इसको चला लेंगे, नीचे से लगे ना। इसको बिल्कुल दो या तीन मिनट तक पकाना है, इसको ज़्यादा नहीं पकाना है। ज़्यादा पका देंगे इसका कलर चेंज हो जाएगा, फिर कोई मतलब नहीं रह जाएगा। इस तरीके से पका लेना है। अब क्या करेंगे, इसको निकाल लेंगे। गैस का फ्लेम आपका लो होना चाहिए, मैं बार बार बता रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से अभी बिल्कुल वाइट ही रहेगा तो इसको निकाल लेंगे। इस तरीके से जब इस तरीके से दिखने लगे तो आप इसको निकाल लीजिए। बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो या तीन मिनट तक के लिए इसको पकाना है लो फ्लेम पे। पहले इसको लो फ्लेम पे पकाएंगे। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए दस मिनट के बाद, ऐसा नहीं है कि निकाल के फिर तुरंत डाल देना, ऐसा नहीं करना है। फिर उसके बाद जब ये सारे आलू निकल जाएं तो गैस की फ्लेम को हाई कर देना है। इस तरीके से देखिए तेल गरम हो चुका है। दस मिनट के बाद ये आलू को डालेंगे। ये देखिए तेल गरम होने का मतलब है कि आलू आप जैसे ही डालेंगे वो उसमें से ये बबल्स आने स्टार्ट हो जाएंगे, तो समझिए कि तेल अच्छे से गर्म है और ये बिल्कुल सही टाइमिंग है आलू डालने का। ये देखिए इस तरीके से सारे फ्राई करना है। इस बार जो आप फ्राई करेंगे गैस का फ्लेम आपका हाई होना चाहिए। इस बार इस बार फ्राई इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये जो इसमें जो है क्रिस्प आ जाए, क्रंची सा हो जाए। फिर उसके बाद निकाल लेंगे दो मिनट के बाद। सारे आलू को निकाल लेना। बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है, बिल्कुल भी नहीं, कलर इसका बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, फिर दिखने में अच्छा भी नहीं लगेगा।
इस तरीके से सारे आलू को निकाल लेंगे। ये देखिए हो गया है। अब इसमें क्या करेंगे, काला नमक डाल देंगे। पहले काला नमक डालने के बाद अब क्या करेंगे, इसमें इसमें काली मिर्च का पाउडर है वो डाल देंगे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बहुत अच्छा आता है। आप एक बार ज़रूर डाल के देखिएगा, बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। अब क्या करेंगे, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। सब अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये बहुत इजी रेसिपी है, झटपट बनने वाली रेसिपी है। आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। घर पे मेहमान आए तो बना के दीजिए। ये देखिए, ये फ्रेंच फ्राइज़ बन के तैयार है। दिखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, खाने में तो खैर अच्छा लगेगा ही। आप इसको टोमेटो सॉस, चिली सॉस के साथ खा सकते हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.